आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ mashroom ki sabji. चिली Garlic मशरूम बनाएंगे, बहुत ही स्वादिष्ट बनता है और इसको बनाने में आपको मुश्किल से पंद्रह मिनट लगेंगे। इसको बनाना इतना आसान है कि बच्चे भी बना सकते हैं। तो सबसे पहले मशरूम को साफ़ करके काट लेंगे। तो यहाँ पर अपने हिसाब से छोटे बड़े टुकड़ों में काट लें। लहसुन को छोटे टुकड़ों में काट लेंगे और मैंने यहाँ पर दो प्याज को बारीकी से काट लिया है। तीनों चीज़ों को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लें। अच्छे से धो लें मशरूम को। उसके बाद हम सब्ज़ी बनाना शुरू करेंगे। बाकी की तैयारी साथ साथ करेंगे। पैन को गर्म करेंगे और जैसे ही गर्म होता है ना उसमें सरसों का तेल डालेंगे, जो कि ज़रूरी नहीं है। यहाँ पर आप अपनी मनपसंद का Cooking oil ले सकते हैं। तेल को ठीक से गर्म करेंगे। सरसों का तेल गर्म होने में थोड़ा टाइम लगता है। इसके बाद इसमें जीरा डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर आधे चम्मच जीरा डाला है। जीरा को ठीक से पकाएंगे। जीरा को ठीक से भूनने से ना सब्ज़ी में स्वाद बढ़िया आता है। जैसे ही जीरा पक जाता है उसके बाद उसमें हम लहसुन प्याज जो हमने काट के रखा है वो डाल देंगे। दोनों चीज़ों को डाल दें। यहीं पर थोड़ा सा अदरक क्रश करके डाल दें। आधे चम्मच करीब अदरक डाल दें। इसके बाद इन सभी चीज़ों को तब तक भूनना है जब तक प्याज का कलर चेंज नहीं हो जाता है। मतलब बेसिकली हमको प्याज को पका लेना है। जैसे ही प्याज पक जाता है ना, इसके बाद इसमें हम मशरूम डालेंगे। सब्ज़ी बनाने का तरीका आप देखिए, मैं पहले किस चीज़ को डाल रही हूँ और किस टाइम में क्या चीज़ डाल रही हूँ, इसलिए वीडियो को पूरा देखें। तो मशरूम डालने के बाद इसको अच्छे से भूनेंगे। अभी तक आपको आंच को हाई पर ही रखना है। प्याज को पका लेना है, उसके बाद आंच को थोड़ा सा बढ़ा देना है। उसके बाद इसको दो मिनट के लिए भून लेंगे। अगर आप कम आंच करके पकाएंगे ना तो मशरूम पानी रिलीज कर देगा। तो आंच को हाई पर ही मशरूम को भूनें। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा हल्दी पाउडर और मिर्ची पाउडर डाल दें। मसाला दो ही डालना है, इस बात का भी आप ध्यान रखें। सिर्फ हल्दी पाउडर और मिर्ची पाउडर डालना है। मसाले डालने अच्छे से मिला लेंगे। इसके बाद यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक डाल दें। अब जब हम नमक और मिर्च पाउडर हल्दी पाउडर डाल देते हैं ना, इसके बाद मसाले को पकने दें। यहाँ पर पाँच मिनट में हमारे जो मशरूम है वो सॉफ्ट हो जाता है और मसाले भी अच्छे से भून जाता है। तो आँच के यहाँ पर धीमे रखें और सब्जी को पकने दें। मशरूम को अलग स्वाद देने के लिए मैंने यहाँ पर थोड़े से सॉसेस यूज किए हैं, जिसके लिए मैंने यहाँ पर green chilli sauce, red chilli sauce, थोड़ा सा यहाँ पे Tomato sauce लिया है। थोड़ा सा मैं यहाँ पर Vinegar भी डालूंगी इसमें। लेकिन अगर आपके पास ये सारी चीज़ें नहीं हैं तो सब्जी में बस थोड़ा सा गरम मसाला डाल दें और उसको अच्छे से मिला लें और धनिया का पत्ता डाल के सब्जी आपका तैयार हो जाएगा। लेकिन अगर सॉस है तो एक बार सॉस ज़रूर डाल के बनाएं, सब्जी बहुत स्वादिष्ट बनती है। तो सभी सॉसेज को ऐसे सब्जी में डाल देंगे। तो यहाँ पर मैं red chilli sauce, green chilli sauce और ये Tomato sauce, आधा चम्मच Vinegar डालेंगे। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। सब्जी को दो मिनट के लिए पका लेंगे। सॉस डालने के बाद सब्जी को ढकना नहीं है, खुले में पकाना है। आंच को हाई पर रखें और दो मिनट के लिए सब्जी को अच्छे से पका लें। यहाँ पर ये हमारा सब्जी बनके तैयार है। अब इसमें और कुछ नहीं डालना है। आप चाहें तो यहाँ पर धनिया का पत्ता डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसमें नहीं डाल रही हूँ। बस गैस को बंद कर दें।
इस सब्ज़ी को आप पराठा, रोटी किसी के भी साथ खाइएगा या स्टार्टर में खाइएगा, उसमें भी इसका स्वाद बढ़िया आता है, या दाल चावल के साथ साइड में रख कर भी खा सकते हैं। गार्निशिंग के लिए यहाँ पर थोड़ा सा मैं Spring onion डाल रही हूँ इसके ऊपर। ये भी ऑप्शनल है, इससे देखने में अच्छा लगता है। आपका मशरूम बनाने का मेरा ये सिंपल तरीका आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।